আবগারি দুর্নীতি মামলায় বৃহস্পতিবার দিল্লির মুখ্যমন্ত্রীকে সমন ইডির। ওই দিনই কেজরিওয়ালকে গ্রেপ্তারের আশঙ্কা করছে আপ নেতৃত্ব। মোদির বিরুদ্ধে সরব হওয়াতেই আপকে ধ্বংস করার চেষ্টা করা হচ্ছে, অভিযোগ আপ নেতৃত্বের। তৃণমূল, শিবসেনা সহ ইন্ডিয়া জোটের সব দলকে সিবিআই ইডি দিয়ে ভয় দেখানোর চেষ্টা হচ্ছে। আপের পাশে দাঁড়িয়ে মন্তব্য শিবসেনা উদ্ধব গোষ্ঠীর সাংসদ সঞ্জয় রাউতের।
जिस मनीष सिसोदिया के खिलाफ कोई एविडेंस नहीं है, ये बात सुप्रीम कोर्ट में हम सुन रहे थे, वो अचानक 10 दिन में एविडेंस आ गया और मनीष सिसोदिया का बेल रिजेक्ट हो गया। संजय सिंह भी अंदर है, हम लोग भी बेल पर छूटे हैं अभी अभी। पश्चिम बंगाल के एक मंत्री को भी 2 दिन पहले अरेस्ट कर लिया है। देखिए, ये चाहे आप हो, चाहे तृणमूल हो, चाहे शिवसेना हो, चाहे एनसीपी हो, आरजेडी हो, इंडिया गठबंधन के सभी प्रमुख लोगों को इस प्रकार से झूठे मुकदमे, हाँ, झूठे फायर, फिर सीबीआई, फिर ईडी करके ये सबको पॉलिटिकली ख़त्म करने का काम ईडी को दिया है, सीबीआई को दिया है।
এদিকে পাল্টা কেন্দ্রীয় শিক্ষামন্ত্রী ধর্মেন্দ্র প্রধান বলছেন, আইনের ঊর্ধ্বে কেউ নয়, দুর্নীতি করলে তদন্ত হবেই।
भ्रष्टाचार के खिलाफ एक आंदोलन से निकलने का दावा करते थे, उनकी असलियत अभी लोगों के सामने आ चुकी है। उनकी कई दर्जन नेता जेल के अंदर है। मनी लॉन्ड्रिंग, प्रमाण के साथ भ्रष्टाचार की तथ्य, ये सब उजागर हो चुका है। कई प्रकार की आरोपों में ये लोग घिरे हुए हैं, इनको बेल तक भी नहीं मिल रहा है। स्वाभाविक उस पार्टी के नेता जो एक प्रशासनिक इकाई के प्रमुख है, उन्हीं की सरकार की शराब नीति के बारे में ये प्रश्न है, तो मुख्यमंत्री करके तो उनको उत्तर देना ही पड़ेगा ना, सरकार की प्रमुख के नाते उनको उत्तर देना पड़ेगा। कोई जवाबदेही के ऊपर कोई नहीं है। इस देश की कानून व्यवस्था में सब समान है। कुछ लोग, कुछ खानदान खुद को प्रिविलेज मानते हैं, ये अलग बात है। ये कोई भी व्यक्ति कानून के खिलाफ करेगा तो उनको उत्तर देना पड़ेगा।
Arvind Kejriwal जी को ईडी ने समन किया है। हर तरफ से खबर आ रही है कि 2 नवंबर को जब Arvind Kejriwal को बुलाएंगे तो ईडी उनको भी अरेस्ट करके जेल में डाल देगी। आज भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आम आदमी पार्टी को खत्म करना चाहते हैं। उनको इसलिए गिरफ्तार किया जाएगा क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को Arvind Kejriwal से डर लगता है। उन्हें पता है कि अगर इस देश में कोई एक नेता है जो खुल के भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बोलता है, जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ता है, उस नेता का नाम है Arvind Kejriwal.